हेलो एवरीवन, यह है वीडियोज़ वर्ल्ड चैनल और आज हम कमेंट्स का रिप्लाई करेंगे। तो शाह जिमित एक व्यूअर है, उन्होंने कमेंट किया है कि सर स्टैट प्रो में Eccentric कॉलम कैसे क्रिएट करते हैं। तो आज इसके ऊपर हम, हम बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले शाह जिमित को thank you. और उससे पहले एक बात और बताना चाहूँगा कि मेरी वेबसाइट भी है W W dot engineers for civil dot com. यहाँ पर भी आप ट्यूटोरियल्स किसी भी सॉफ्टवेयर का, civil engineering से रिलेटेड किसी भी सॉफ्टवेयर का ट्यूटोरियल यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप बुक्स भी बाय कर सकते हैं, जैसे कि stat pro, E tab, GATE, structure या किसी अदर एग्ज़ाम की बुक्स आप यहाँ, जैसे कि आपको स्टैट प्रो के लिए बुक में चाहिए तो यहाँ पे मैं मेनू बार में स्टैट प्रो पे क्लिक किया तो यहाँ पे स्टैट प्रो की बुक्स हैं, यहाँ से आप बुक्स को बाय कर सकते हैं। तो चलिए अब हम ट्यूटोरियल स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टैट प्रो ऑन करते हैं। तो new project, space, unit metre kilo newton, finish. एक कॉलम बनाता हूँ मैं 10 मीटर का और एक बनाता हूँ मैं बीम 10 मीटर का, ठीक है। ग्रिड को क्लोज कर देते हैं। ये हो गया एक कैंटिलीवर बीम, ठीक है। अब सपोर्ट लगाते हैं इसमें, एक फिक्स सपोर्ट लगा देते हैं। अब एक प्रॉपर्टी दे देते हैं बीम कॉलम को, सेम प्रॉपर्टी दे देते हैं, रेक्टेंगल स्क्वायर कॉलम 600 बाय 600 एम एम का, 0.6 बाय 6 0.6 कंक्रीट मटेरियल ऐड, और इसको असाइन टू व्यू कर देते हैं। दोनों ही कॉलम और बीम का हमने सेम साइज रखा है। अब रेंडर व्यू में आप जाके देख सकते हैं, यह आपका रेंडर व्यू। सबसे पहले थोड़ा सा रेंडर व्यू को समझते हैं। देखिए आप स्टैट प्रो में जो हमारा कॉलम और बीम या के बीच में जो सपोर्ट होती है, कॉलम बीम का जो जॉइंट होता है तो सेंटर से होता है। ये आपका कॉलम है, इसको फ्रंट व्यू कर लेते हैं। ये आपका कॉलम है और ये है इसकी सेंटर लाइन, रफली सॉरी, ये इसकी सेंटर लाइन है ऐसे, और ये बीम की सेंटर लाइन है। ये दोनों आपस में कनेक्ट है, यानी कि अगर इसकी विड्थ देखें आप तो बीम की विड्थ, कॉलम की विड्थ कितनी है, 600 एम एम बाई 600 एम एम था, 600 एम एम है। तो ये कहाँ से सपोर्ट कर रहा है, 300 एम एम से। तो ये विड्थ कितनी हो गई, 300 एम एम, ठीक है। हमेशा सेंटर टू सेंटर हमारा ये सपोर्ट करता है। अब इसको हम कैसे Eccentric करें, तो सबसे पहले एक लोड लगा लेते हैं इसके ऊपर, एक सेल्फ वेट लोड, इसलिए कि मैं कुछ और भी बताना चाहता हूँ आपको। सेल्फ वेट लगा देते हैं बस।
सेल्फ फिट, ठीक है। अब इसको एनालाइज ऑल कर देते हैं, अब एनालाइज कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं रेंडर व्यू में कुछ बताना चाहता हूँ। एक तो Eccentricity आप इसको कह सकते हो कि ये जो है सेंटर से सपोर्ट है, यहाँ से ना होके ये बीम यहाँ से सपोर्ट हो, ठीक है, पूरा आपका यहाँ से सपोर्ट हो, यहाँ से सपोर्ट हो। एक तो ये बात हम कह सकते हैं। दूसरा कि सेंटर सपोर्ट मैं सेंटर से नहीं चाहता, मैं और पहले चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ और पहले ये सपोर्ट हो। अगर मैं इसको टॉप व्यू बनाऊँ उसका, तो ये है आपका कॉलम, ठीक है, रेड से बनाते हैं, आ ये है कॉलम का सेंटर, सेंटर लाइन, ठीक है, रफली बना रहा हूँ, नहीं बन पा रही है। अब आप चाहते हो कि या तो हमारा बीम यहाँ से सपोर्ट हो या सेंटर से तो होता ही है डिफ़ॉल्ट, या फिर आप चाहते हो बस हल्का सा इससे कनेक्ट हो, ऐसे बीम ऐसे जा रहा हो, जो भी आप देना सौ एम एम है ना। एक तो Eccentricity ये है, एक ये है ओरिएंटेशन कॉलम का कैसे चेंज करते हैं। आपने कॉलम ऐसे बनाया है और आप इसको बनाना चाहते हो ऐसे, किसी एंगल पे रोटेट करना चाहते हो, ठीक है। एक बार दोबारा समझते हैं। कॉलम आपका इस तरह से है और आप बनाना चाहते हो इस तरीके से, ठीक है। तो बीच में देख रहे हो आप, ये है ब्लू की सेंटर लाइन और ये है आपकी रेड वाले कॉलम की सेंटर लाइन। इसके बीच में जो एंगल है रोटेशन, इसका ओरिएंटेशन किसी भी एंगल पे आप कर सकते हो। तो दो चीज़ें हो गई, दोनों को समझते हैं। तो मैंने लोड क्यों लगाया है और एनालाइज क्यों किया है कि हम बेंडिंग में एक बार चेक करना चाहते हैं कि इन चीज़ों से जो हम ओरिएंटेशन चेंज करेंगे और जो हम आ, इसका Eccentricity चेंज करेंगे उससे कुछ फ़र्क पड़ता है लोड पे आ, या बेंडिंग मोमेंट पे। तो हमने यहाँ से देखिए डिफ्लेक्शन हटाया और बेंडिंग मोमेंट चेक किया, और यहाँ पे जाएंगे result, view value, beam bending moment annotate, ये बेंडिंग मोमेंट आ गया। इसको मैं स्क्रीन स्निपिंग टूल से इसकी पिक ले लेता हूँ, ये आ गया, ठीक है। ये क्या है हमारा विदाउट Eccentricity. अब देखिए Eccentricity करते हैं। मॉडलिंग में जाना है, ज्योमेट्री जनरल में स्पेसिफिकेशन, यहाँ पे क्लिक करना है बीम ऑफसेट। अब देखिए जो बीम है आपका, इसको क्लोज करें एक बार। बीम जो है इसमें ग्रीन पॉइंट का मतलब जब कर्सर बीम के ऊपर रखते हैं हम तो कुछ कलर्स दिखाता है। तो ग्रीन का मतलब है आपका, ये ग्रीन का मतलब है आपका स्टार्टिंग पॉइंट, ये है आपका एंड पॉइंट, ये मिड पॉइंट, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। और हमारे कोऑर्डिनेट सिस्टम कैसा है, एक्स। अगर हमें इस बीम को ऐसे बढ़ाना है आगे की ओर तो हम देंगे माइनस एक्स वैल्यू, और ऐसे बढ़ाना है तो हमें प्लस एक्स देंगे वैल्यू।
ठीक है, तो मैंने यहाँ पे बीम ऑफसेट लिया और मैंने स्टार्ट पॉइंट को मैं स्ट्रेच करना चाहता हूँ पॉजिटिव एक्स में, मैंने डाला यहाँ पे 0.150, ठीक है, एम एम। अब देखिए ये बीम जो है हमारा, मैंने बताया था कि कॉलम है और बीम जो है हमारा यहाँ से सेंटर से जा रहा है 300 एम एम, क्योंकि हमारा टोटल कितना है 600 एम एम, और सेंटर से जाना है कि यानी ये कितना बचा हमारा 300 एम एम, ये है हमारा 300 एम एम। मैं चाहता हूँ 300 ना ये 150 एम एम हो, यानी कि हमारा बीम यहाँ से सपोर्ट हो, मैं ये करना चाह रहा हूँ। ठीक है, बीम को थोड़ा सा और मैंने श्रिंक कर दिया है। तो अगर ये करने के लिए मैंने 150 एम एम से और इधर खिसकाना है, तो देखिए क्या करते हैं, इसको इस पर अप्लाई करते हैं, ये कर अप्लाई, यस, देख रहे हो हल्का सा ये हो गया। अगर हम थ्री डी में देखें तो देखिए अब सेंटर में नहीं है। अब एनालाइज करके देखते हैं हम, bending moment, post processing, result, view value, कौन। अब देखते हैं हम इसकी बेंडिंग मोमेंट। तो यहाँ पे हमारी जो मैक्सिमम है 411, 411, और जो हमने सेव की थी वो क्या है 424। तो क्या हुआ, डिक्रीज़ हुई। डिक्रीज़ इसलिए हुई है ये मोमेंट क्योंकि यहाँ से जो हमारे जॉइंट पे मोमेंट ट्रांसफ़र हो रही थी इस कॉलम की वजह से, वो कम हो गई है। ठीक है, इसी तरह हम जैसे जैसे हम जाते जाएंगे डिक्रीज़ होती जाएगी मोमेंट। तो ये हो गया एसेंट्रिसिटी। ठीक है, और अगर आप ओरिएंटेशन चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए भी है। ये देखिए एसेंट्रिसिटी, और कम इसे करना चाहते हो करके देखें एक बार, फिर बेंडिंग मोमेंट चेक करते हैं। तो मैंने स्पेसिफिकेशन में गया, प्रॉपर्टी के नीचे इस पर डबल क्लिक किया और अब कर दिया यहाँ पे 0.3, यानी कि वो एज से एज कनेक्ट है। अगर हम देखें, देखिए एज से एज कनेक्ट है, इससे क्या फ़र्क आएगा, कुछ ज़्यादा खास फ़र्क नहीं आता क्योंकि ये एज्यूम करके चलता है कि वो फिक्स ही सपोर्ट है वहाँ पे जॉइंट पे। फिर भी देखते हैं बेंडिंग मोमेंट में कितना फ़र्क आता है। 399, और कम हो गया बेंडिंग मोमेंट। अब आप सोच रहे हो कि अगर मैं 300 से ज़्यादा दूंगा तो बीम ही अलग हो जाएगा, टूट जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा, ये फिर भी एक सपोर्ट यहाँ पे मानेगा फिक्स, और बेंडिंग मोमेंट थोड़ी और कम हो जाएगी इसमें। ठीक है, अब चेक करते हैं एसेंट्रिसिटी। पहले इसको ठीक कर देते हैं हम, सॉरी एसेंट्रिसिटी हो गया। अब चेक करते हैं हम ओरिएंटेशन, Eccentricity हमने बिल्कुल हटा दी है यहाँ से, देखिए। यहाँ एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, आप चाहते हो बिल्कुल एज टू एट यहाँ से कनेक्ट हो, तो उसके लिए भी हम हाँ, बीम ऑफसेट यहाँ पे चाहूँगा नेगेटिव जीरो पॉइंट थ्री, क्योंकि थ्री तीन सौ एम एम वो रह रहा है बीच में से, इसको अप्लाई कर देते हैं। देखिए रेंडर व्यू में इस तरह से, ठीक है। अब ओरिएंटेशन, क्योंकि हमारा जो कॉलम है ये 600 बाई 600 एम एम का है, तो ओरिएंटेशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी कैसे करेंगे, ये स्क्वायर है, यहाँ पे जब प्रॉपर्टी है आपका प्रॉपर्टी, यहाँ पे एक बीटा एंगल होगा और बीटा एंगल में आपको क्रिएट एंगल करना है, जिस एंगल पे आप बोल दोगे वो उसी एंगल पे, 90 पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, 30 पे तो पड़ेगा, उसी एंगल पे रोटेट हो जाएगा। अब आप रेंडर में देखिए, ये देखिए रोटेट हो चुका है कॉलम। बीम को भी अपने ही एक्सिस पर रोटेट करा सकते हैं आप। तो ये होता है आपका ओरिएंटेशन, और एक था आपका ऑफसेट जिसे बोलेंगे वो था आपका Eccentricity. तो इस तरह से हम staad Pro में करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और एक और चीज़ मैं कहता हूँ, अगर मेरे को आप थोड़ा सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आके सपोर्ट कर सकते हैं, Patreon dot com videos world, यहाँ पे आके मुझे आप सपोर्ट कर सकते हैं, आप पैट्रियन बन सकते हैं, यहाँ पे डोनेट कर सकते हैं। अगर आपकी, आप मेरे से किसी प्रोजेक्ट से रिलेटेड या किसी और तरह की हेल्प आप चाहते हो civil Engineer से रिलेटेड, तो मैं वो करूँगा और आप मेरे को यहाँ पे सपोर्ट कर सकते हैं। Thank you.